बहुत पहले राजा रवि वर्मा मगध देश का राजा हुआ करते थे। उनके राज्य में सब लोग बड़े खुशहाली के साथ जीते थे। रवि वर्मा की आदत थी कि वो भेष बदलकर लोगों के बीच में जाते और लोगों की समस्याओं के बारे में जानकारी लेते और बाद में मंत्री जी से कहकर उन समस्याओं का समाधान करते। उस राज्य में कन्ना और मुन्ना नाम के दो चोर थे। वो दोनों बहुत कंजूस थे और वो दोनों बहुत होशियार भी थे। बड़े बड़े घरों में घुसकर वो चोरी करते थे। बाद में दोनों वहीं खाना पकाकर खाते थे ताकि भोजन के पैसे बच जाएं। ऐसे कंजूस थे वो। उस राज्य के लोग जाकर राजा से विनती करने लगे कि इस चोर की समस्या को दूर करें। रवि वर्मा
हमारे राज्य में चोरी, उन चोरों को ऐसे करने की क्या जरूरत है? मैं उन्हें जरूर पकड़ूंगा। अब आप लोग जाइए।
कहकर उन्हें आश्वासन दिया। एक दिन कन्ना और मुन्ना एक घर में चोरी के इरादे से घुसे। वहां चोरी करने के बाद कन्ना एक कढ़ाई में मछली तलने लगा।
यार, इन मछलियों के साथ पराठा बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन पराठे एकदम ठंडे पड़े हैं, जरा पराठों को सेकना यार।
तब मुन्ना ने इधर उधर देखा और कहने लगा,
लेकिन यहाँ तो लकड़ी है नहीं, चूल्हा कैसे जलाएं? इसलिए मेरे दिमाग में एक उपाय आया है।
कहकर वहां पड़े एक स्त्री बॉक्स उठाया और उससे वो पराठे सेकने लगा। बाद में दोनों ने मजे से खाया। वहां रवि वर्मा चोरों का भेष डालकर इन दोनों को ढूंढ रहा था। एक जंगल में ये दोनों बातें कर रहे थे। तब रवि वर्मा ने चुपके से उन दोनों की बातें सुनी। तब उसे यकीन हो गया कि ये दोनों चोर हैं। तब वो इन दोनों के पास आया। कन्ना,
ए, तुम हो कौन और यहाँ क्या कर रहे हो?
तब रवि वर्मा,
महाशय, मैं भी तुम दोनों की तरह चोर हूँ। मैंने आप दोनों के चोरियों के बारे में सुना और मेरे मन में आपके लिए बहुत इज्जत बनी, इसलिए आपके दर्शन करने के लिए मैं यहाँ चला आया। आप दोनों ने दर्शन दे दिए तो मेरा जीवन सार्थक हो गया। क्या मैं भी आपके साथ चोरी में भाग ले सकता हूँ? क्या मैं भी अपने सूझबूझ का प्रदर्शन कर सकता हूँ?
तब मुन्ना,
<laughs> अच्छा, तुम भी चोर हो, चलो अच्छा है। कैसे सूझबूझ तुम्हारी? क्या तुम हमारे सूझबूझ के बारे में जानते हो?
रवि वर्मा,
नहीं महाशय, मैं नहीं जानता। आप बताइए तो सही कि क्या है वो सूझबूझ।
तब मुन्ना,
मैं जमीन पे अपना हाथ रख के बता सकता हूँ कि पैसे किस ओर है।
तब मुन्ना,
मैं एक छोटे से तिनके से बड़े से बड़ा ताला खोल सकता हूँ। अब तुम अपनी काबिलियत बताओ।
तब रवि वर्मा।
<laughs> मेरा अंगूठा जमीन की ओर करते ही किसी को भी मैं स्वर्गलोक भेज सकता हूँ, और अगर मैंने अंगूठा ऊपर किया तो मरने वाले को भी मैं बचा सकता हूँ।
तब कन्ना,
अरे वाह, तुम तो वाकई बहुत ताकतवर हो। तुम हमारे साथ रहोगे तो इसमें सबकी भलाई है।
ऐसा कहा। तब रवि वर्मा,
चलो अच्छी बात है। वैसे आज कहाँ चोरी कर रहे हैं हम?
तब कन्ना,
तुम्हारी मर्जी है भैया, कहो तो आज राजमहल जाकर राजा जी का खजाना लूटें, वहां तुम्हें हमारे काबिलियत के बारे में पता चल जाएगा।
तब रवि वर्मा ने सिर हिलाया। यूं तीनों राजमहल पहुंचे। कन्ना ने जमीन पर हथेली रखा और इशारा किया कि राजमहल का खजाना कहाँ है। वहां पहुंचकर मुन्ना ने एक छोटे से तिनके की मदद से खजाने का दरवाजा खोला। बस तुरंत सब सिपाहियों ने आकर उन तीनों को घेर लिया। उन्होंने रवि वर्मा को प्रणाम किया और कन्ना और मुन्ना को गिरफ्तार किया। एक सिपाही,
महाराज, आपने जो संदेश भेजा था हमें मिल गया था, इसीलिए हम यहाँ पर तैनात थे।
ये देखकर दोनों चोर दंग रह गए। अगले दिन सभा में महाराज
इन दोनों चोर के लिए फांसी की सजा ही उपयुक्त है।
करके अपने अंगूठे को नीचे की ओर किया। तब कन्ना और मुन्ना के समझ में कुछ नहीं आया। वे दोनों एक दूसरे को देखने लगे। तभी उन दोनों को एक उपाय सूझा। कन्ना,
महाराज, आपका धर्म है कि मरने वाले की आखिरी इच्छा को पूरा किया जाए। क्या आप हमारी आखिरी इच्छा को पूरा करेंगे?
तब रवि वर्मा,
ठीक है, बताओ क्या इच्छा है तुम्हारी?
तब मुन्ना।
कोई खास बात नहीं है महाराज, हम दोनों ने अपनी अपनी काबिलियत बताई, लेकिन आपने सिर्फ एक हुनर दिखाया। हमारी विनती है कि आप अपना वो दूसरा हुनर भी दिखा दें।
उनकी समझदारी देखकर रवि वर्मा बहुत खुश हुआ। वो कहने लगा,
<laughs> बड़े होशियार हो तुम दोनों। हाँ? मैं तुम दोनों की होशियारी से बहुत प्रसन्न हूँ। तुम दोनों अपनी समझदारी को कोई अच्छे काम में क्यों नहीं इस्तेमाल करते? यूं चोरी के लिए क्यों प्रयोग कर रहे हो? अगर मैं अपना अंगूठा ऊपर करूं तो तुम्हारी फांसी की सजा रद्द हो जाएगी। यही तुम दोनों चाहते हो ना? ठीक है ठीक है, अब से तुम दोनों चोरी बंद कर दो और मेरे पास ईमानदारी से काम करना शुरू करो।
कहकर उसने अपना अंगूठा ऊपर उठाया। इस तरह उनकी फांसी रोक दी गई। कन्ना और मुन्ना बहुत खुश हुए। नांदेड़ नाम के गांव के पास एक नदी बहती थी। उसके ऊपर एक बांध भी था। उस नदी के किनारे एक ढाबा था। उस ढाबे के मालिक का नाम था काका। वो एक बूढ़ा था। वो उसके पत्नी के साथ मिलकर वहां लोगों के लिए खाना बनाता था। वे दोनों बड़े भले इंसान थे। उस ढाबे के पास ही एक फैक्ट्री थी। उस फैक्ट्री का मालिक था कमल। वो बहुत लालची और कपट आदमी था। उसके और भी कई व्यापार थे। वो जो काला धन कमाता था उसे घर में छिपा कर रखता था।
उसने एक दिन रात को अपना पेट्रोल पंप को खुद आग लगाया और फिर पुलिस को फोन करके
साहब साहब मेरे पेट्रोल पंप को आग लग गई साहब, आप जल्दी से फायर डिपार्टमेंट को भी इन्फॉर्म कर दीजिए साहब,
कहकर उसने फोन काट दिया। यह देखकर उसका चेला,
अरे भाई साहब ये क्या है, आपने खुद ही आग लगाई और खुद ही पुलिस को फोन कर रहे हैं।
तब कमल,
<laughs> अरे यही तो बात है, इस पेट्रोल पंप का 5 करोड़ रुपए का बीमा है, लेकिन इसका मूल्य 1 करोड़ भी नहीं है। अब समझ में आया मेरा दिमाग।
एक दिन वो नदी के ऊपर बांध पर खड़ा था और अपने आदमी से,
सुनो, वो काका है ना, उसे कई बार समझाया कि ढाबा खाली कर दे, लेकिन वो मानता ही नहीं। उसने ये कह के कि वो जमीन सरकार की है और कमल का इस पर कोई हक नहीं। ऊपर से कहता है कि वो पंचायत को हर महीने इस जमीन के लिए किराया भरता है।
तब उसका आदमी,
हाँ भाई साहब, ये तो सब जानते हैं। अब इसके लिए कोई साजिश तो नहीं कर रहे हैं आप?
तब कमल,
सिर्फ वो ढाबा नहीं, एक ही पत्थर से दो चिड़िया मारूंगा। उस फैक्ट्री से मेरा कोई लाभ नहीं हो रहा है, इसीलिए फैक्ट्री और ढाबा दोनों को दोनों को आग लगा देंगे क्या?
तभी उसका आदमी, तब कमल।
अरे नहीं यार, हर बार एक ही काम करोगे तो बीमा कंपनी वालों को शक हो जाएगा। इसीलिए अब सबकी नजरें बचाकर इस बांध का मैं गेट्स खोल दूंगा। उस बाढ़ में वो ढाबा और मेरी फैक्ट्री दोनों ढह जाएंगे। मुझे तो बीमा का पैसा मिल जाएगा और वो काका ढाबा बंद करके भाग जाएगा। <laughs>
योजना अनुसार उस रात को वो आया और बांध के ऊपर एक स्विच को दबाते ही बांध के गेट्स खुल गए और पानी बहने लगा और उस बाढ़ में वो ढाबा और फैक्ट्री दोनों ढह गए। अगले दिन सवेरे काका अपने ढाबे के पास चिंतित बैठा था कि तभी कमल उसके पास आया और कहने लगा,
क्यों बूढ़े, अब आ गए ना सड़क पे? भैया मेरे फैक्ट्री का तो बीमा है, लेकिन तुम क्या करोगे? <laughs>
कहकर मजाक उड़ाने लगा। तब काका की पत्नी,
क्यों जी, अब हम क्या करेंगे? दोबारा ढाबा खोलने के लिए हमें पैसे चाहिए। हे भगवान, ये सब क्या हो गया?
तब काका।
भाई हो ना हो, मुझे उस कमल पर शक है, उसी ने ये हरकत की होगी। ऐसे मौके पर हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। बर्तन वगैरह ना हो तो क्या हो गया, हम दोबारा ढाबा खोलते हैं।
यूं कहते हुए काका कुछ कोयला जमा करके उन्हें वहां चूल्हा बनाकर जलाने लगा। उसके बाद एक खाल उधेड़े हुए बकरी को उस चूल्हे के ऊपर रखा और जैसे वो मांस जलने लगा उसने मांस के ऊपर मसाला का लेप लगाया।
और जो लोग आने लगे उन्हें उस पकाए हुए मांस को प्लेट में डालकर देने लगा। लोग उस मांस का स्वाद का आनंद लेने लगे। सबने उस मांस की बहुत प्रशंसा की। यूं कुछ ही दिनों में काका ने खूब पैसे बनाए। यूं वो हर रोज कोयले के चूल्हे के आग में मांस को जलाकर मसाला से पकाकर लोगों को खिलाते हुए खूब नाम और पैसे दोनों कमाया। पुलिस को शक हुआ कि कमल ने ही डैम के दरवाजे खोले। उन्होंने उसके खिलाफ केस दर्ज की और अदालत में केस चलने लगा। उस मुकदमे की जांच करते हुए जज साहब ने कमल को दोषी पाया और उसे सजा दी। इस तरह कमल जेल चला गया और सजा भुगतने लगा।